तो दोस्तों आपने देखा होगा कि जब आप Whatsapp पे स्टेटस लगाते हो, चाहे फिर फोटो या वीडियो, उसकी Quality ख़राब हो जाती है। यानी कि जो भी ओरिजिनल Quality की फोटो या फिर वीडियो आप Whatsapp status पे लगाते हो तो Whatsapp status पे उसकी Quality को रिड्यूस कर देता है और हमें एक ब्लरी सी फटी फटी Quality देखने को मिलती है और स्टेटस का वो मज़ा नहीं आ पाता जिस मज़े के लिए स्टेटस लगाया जाता है। तो भैया इसलिए मैं तो लगाता ही हूँ। बट अब आप इस ट्रिक को यूज करके एचडी ऑप्शन के साथ ओरिजिनल Quality का Whatsapp status लगा पाओगे, वो भी बिना किसी थर्ड पार्टी ऐप को यूज किए हुए। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको प्रूफ के लिए कंपैरिजन ही दिखा देता हूँ।
हमारी कहानी हम ही को पता।
तो भैया आप देख सकते हो एक नॉर्मल स्टेटस और एक में हमने ट्रिक को यूज़ किया है, तो दोनों की Quality में काफ़ी डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तो अभी ये आपको video में इतना डिफरेंस नज़र नहीं आएगा, बट जब आप खुद से इसे ट्राई करोगे तो वहाँ पे आपको डिफरेंस नज़र आ जाएगा। तो आइए जान लेते हैं कैसे आप भी HD quality में स्टेटस लगा सकते हो। तो नॉर्मली हमें स्टेटस लगाना होता है तो हम स्टेटस पे क्लिक करते हैं और गैलरी से फोटोज़ वीडियोज़ लेके शेयर कर देते हैं। बट आपको ऐसा नहीं करना है, आपको चले जाना है चैट पे। आप अपने नंबर पे भी चैट पे जा सकते हो। तो यहाँ से आपको चले जाना है गैलरी पे और जो भी फोटो या वीडियो आपको स्टेटस पे लगानी है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद आपको यहाँ पर कोई एक एचडी का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इसको क्लिक करके इनेबल कर देना है और इसके बाद फोटो वीडियो को शेयर कर देना है। तो अब आप देखेंगे कि आपको जो है यहाँ पर एक फॉरवर्ड का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से आप फॉरवर्ड करके इसको स्टेटस पे लगाओगे, चाहे वो फोटो हो या वीडियो हो, तो उसकी Quality आपको नॉर्मल स्टेटस के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी मिलेगी। तो एक बार इस ट्रिक को जरूर से ट्राई करना और कमेंट करके जरूर बताना। तो I hope ये video आपके लिए यूजफुल रही होगी। वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को Like भी कर देना, शेयर भी कर देना, चैनल पर नहीं होता है चैनल को Subscribe करके उस बेल आइकन का नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर देना। तो ये था इस वाले वीडियो के लिए, मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में।